हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बेसिक्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इसके basic electronics के components एंड soldering process को देखेंगे और इसमें क्या क्या क्रिटिकल इश्यूज आते हैं। तो let me start. ये हमारा यूट्यूब चैनल है Professional Engineering. कंटेंट अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अपने स्लाइड की ओर बढ़ते हुए बढ़ते हैं। Industrial training based upon the P C B assembly. तो आप अगर किसी भी इंडस्ट्री में जॉब के लिए अप्लाई करते हैं या इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो आप जैसे डिप्लोमा या I T I करके आए होते हो, बट बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं कि जो थ्योरेटिकल चीज़ें हैं कि आपको बताया जाता है उतने बेसिक्स में क्लियर नहीं हो पाता। तो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग जो हमारे बंदे हैं, जो भी ऑपरेटर्स हैं या pcb assembly वाले सीनियर ऑपरेटर हो या जूनियर ऑपरेटर हो या हेल्पर हो पी, तो सबसे पहले हम लोग उसे ट्रेनिंग देते हैं। तो ट्रेनिंग के प्रोसेस में जो टॉपिक्स हम कवर करते हैं आज उसके बारे में हम देखेंगे बिल्कुल डिटेल में। जो बेसिक्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, क्या क्या components ज़्यादातर यूज होता है उसके बारे में आपको नॉलेज पूरी होनी चाहिए। उसके क्या ऑपरेशंस हैं, उसके polarity कैसे देखेंगे, उसको आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, उसकी वैल्यू को कैसे रीड करेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में देखेंगे। और जो मेन है कि soldering का जो प्रोसेस है, आयरन चलाना सिर्फ soldering नहीं कहलाता। आयरन चलाने के अलावा भी उसमें जो क्रिटिकल प्रॉब्लम्स आते हैं बीच बीच में, जैसे ड्राई soldering, लेस soldering, उन सब टॉपिक के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले चलते हैं electronics component के बारे में, बेसिक्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें कि ये मैक्सिमम जो हंड्रेड परसेंट कोई भी इंडस्ट्री जो इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर है, pcb मैन्युफैक्चरर है, आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा ही मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। इसके बिना इलेक्ट्रॉनिक्स अधूरा है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये हमारा Diode है। तो Diode की polarity आइडेंटिफाई करना सीखेंगे। आप जो पहला ये सिंबल देख रहे हैं ये हमारा थ्योरेटिकल है कि Diode जो है कि पी एन जंक्शन से बना होता है। तो जो जो उसमें एन टाइप का सेमीकंडक्टर मटेरियल होता है वो हमारा नेगेटिव होता है, जो कैथोड कहा जाता है, और एनोड जो है हमारा पी टाइप का मटेरियल होता है, सेमीकंडक्टर मटेरियल, तो इसे पॉजिटिव कहा जाता है। ये आप डीपली जब इंजीनियरिंग करोगे तो आपको पता चलेगा, इलेक्ट्रॉन्स और होल के कॉम्बिनेशन से बना होता है। तो उसी बेस पे जो है कि इसमें चार्जेस जो है कि इसमें नेगेटिव चार्ज होता है और एनोड पे पॉजिटिव चार्ज होता है।
तो उतना डीपली में डीपली नहीं जाएंगे हम, आगे बढ़ते हैं। तो आप ये आपने देख लिया कि ये हमारा प्रैक्टिकल है कि हमने Diode कैसे होता है। अब Diode को जो जनरल इंडस्ट्री में हम लोग यूज करते हैं, जो देखते हैं, या आप कहीं भी इंडस्ट्री में जाओगे सबसे पहला पार्ट उठाओगे pcb में ज़रूर Diode तो लगा ही होगा, चाहे कोई भी Diode हो, थ्रू होल हो या smd. अब थ्रू होल Diode में यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ये जो है कि पतली सी रिबन दिया हुआ है, ये हमारा आइडेंटिफाई करता है इसको। ये जो एरो बना हुआ है, एरो के आगे एक लकीर दी हुई, मीन्स कि जो ये हमारा पूरा ब्लैक पोर्शन है ये हमारा पॉजिटिव है और ये जो स्ट्रिप है ये हमारा नेगेटिव है। तो जब भी हम Diode को यूज करेंगे तो ये इसका जो फंक्शंस होता है कि ये फॉरवर्ड बाइस में काम करता है, मीन्स आउटगोइंग है, इनकमिंग नहीं है। जैसे मोबाइल में देखते हो आउटगोइंग है, इनकमिंग not allowed, तो वन वे है ये, इसमें सिर्फ वोल्टेज जा सकता है। अगर आप जैसे इसका जो मैक्सिमम यूज करते हैं pcb वगैरह में, आप देख रहे होंगे कि रेड वायर पे यूज होता है। वाई? उसका मेन रीजन है कि जो Diode है वो फॉरवर्ड वाइज है, वो पॉजिटिव वोल्टेज को पास करेगा, नेगेटिव वोल्टेज को पास नहीं करेगा, एज ए बैरियर काम करता है। तो रिवर्स polarity प्रोटेक्शन में जो है कि मैक्सिमम जहाँ पे भी रिवर्स polarity प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है वहाँ पे इस Diode को यूज किया जाता है। सेम कंडीशन में इसको हम जनरल Diode बोलेंगे और ये हमारा आ गया Zener Diode, ये रिवर्स वाइज में काम करता है, बिल्कुल अपोजिट। इसका जो मेनली यूज हम रेगुलेटर पर्पज़ के लिए किया जाता है, एज ए रेगुलेटर। जहाँ भी हमें वोल्टेज जो है कि रेगुलेट करना है, जैसे कि आप बारह वोल्ट का इनपुट सप्लाई है लेकिन मुझे सर्किट को जो ऑपरेट करवाना है वो सिर्फ पाँच वोल्ट से करना है, तो वहाँ पे हम Zener Diode का एज ए यूज कर सकते हैं कि अब हमें फाइव पॉइंट फाइव वोल्ट जो है कि रिवर्स वोल्टेज वाला जो है कि Zener Diode लेना पड़ेगा, जिसमें कि पाँच फाइव पॉइंट फाइव वोल्ट तक वो पास करेगा। उसके बाद जो मैक्सिमम आएगा तो ये हमारा Zener Diode जो है कि काम करना स्टार्ट करेगा, तो वो ग्राउंड कर देगा। तो एज ए रेगुलेटर यूज करते हैं Zener Diode को। इसका भी कलर कोडिंग जो है कि बिल्कुल सेम होता है। जो ये आप पीछे दो कलर में आता है, ये कभी कभी ब्लैक में भी आ जाता है, देख रहे होंगे यहाँ पे। ये ब्लैक पोर्शन हमारा जो है कि पॉजिटिव है और ये हमारा नेगेटिव है। रेड पोर्शन, पूरी रेड पोर्शन ये पॉजिटिव होता है और ये हमारा नेगेटिव होता है। रियल Diode इस फॉर्म में दिखता है, जो pcb वगैरह में आप थ्रू होल जितने भी कंपोनेंट होंगे Zener Diode का, आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि इस टाइप में दिखता है। सिंबॉलिक डायरेक्शन हमारा ये है और एनिमेशन में इस तरह से लिखा जाता है। सेकेंड थिंग, दूसरा कंपोनेंट आता है हमारा एलईडी। जो मैक्सिमम अभी एलईडी की दुनिया है, तो एलईडी का किसी भी कंपनी में एलईडी कंपोनेंट यूज होता ही होता है। अब एलईडी की अगर हम बात करेंगे तो इसमें भी दो प्रकार का पाया जाता है, जैसे एक थ्रू होल एलईडी और S M D L E D. Through hole L E D की बात करेंगे तो कलर तो सबका अलग अलग आता है, रेड में, ब्लू में, वाइट में। मेनली हम देखेंगे कि इसको पहचानेंगे कैसे, किस किस तरह से हम एलईडी को पहचान सकते हैं।
आप ये पहला देख रहे होंगे, यहाँ एनोड लिखा हुआ है, यहाँ कैथोड लिखा हुआ है, और ये एक तरफ ये पूरा सर्कल है बट एक तरफ ये कट लगा हुआ है नेगेटिव डायरेक्शन में। इस कट का मीनिंग है कि जो ये कट लगी है ये नेगेटिव साइड में होगा और ये छोटा वाला जो है ये पॉजिटिव साइड में होगा जिधर से कट नहीं लगा है। अगर हम मतलब कि एलईडी को बिल्कुल जड़ से काट दें, ऊपर से भी काट दें और पहचानेंगे कि कैसे इधर था नेगेटिव, इसमें किस और किस डायरेक्शन में नेगेटिव था, तो हम सबसे पहला इस कट को देख के पहचानेंगे कि ये हमारा नेगेटिव है। सेकेंड, अगर हमारे पास पूरी एलईडी पड़ी है तो हम टॉप व्यू से देख के भी पहचान सकते हैं। एक आप देख रहे होंगे इस फ्लैग टाइप का बना हुआ पिलर है, जो फ्लैग टाइप का पिलर है ये हमेशा नेगेटिव होता है। और जो सिर्फ मीनर ऑफ वन है, जो एक लिखते हैं हम, एक का मीनर आप बना लीजिएगा तो ये हमारा पॉजिटिव होता है। अगर हम टॉप व्यू के अगर इसकी लेग्स की बात करें कि लेग्स के अकॉर्डिंग कैसे पहचानेंगे, तो बड़ा लेग हमारा पॉजिटिव होता है और छोटा लेग नेगेटिव होता है। कभी कभी क्या होता है कि किसी किसी एलईडी में लेग्स जो है बराबर होता है, तो आप फिर कैसे आइडेंटिफाई करोगे? या हमने pcb में माउंट कर दिया और लेग को काट दिया तो फिर एलईडी कैसे पहचानेंगे? तो हमारे पास दो ऑप्शन और भी बचता है, या तो आप एलईडी का जो सरफेस है उसको देख के आप पहचान सकते हैं एंड टॉप व्यू से भी देख के पहचान सकते हैं। तो हमने तीन तरह से देख लिया कि एक एलईडी को तीन तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं polarity को, राउंड सर्कल देख के, टॉप फ्लैग को देख के और लीड को देख के। तो यहाँ से हमारा एलईडी क्लियर होता है। अब चलते हैं हम SMD एलईडी। अब SMD एलईडी में सबसे ज़्यादा अभी इंडस्ट्रियल में हंड्रेड परसेंट यूज किया जा रहा है और इसमें जो है कि मैक्सिमम ऑपरेटर्स जो होते हैं बहुत गलतियां करता है कि उसके polarity को आइडेंटिफाई नहीं कर पाता है। जब विजुअल प्रोसेस होता है या टचअप प्रोसेस होता है तो सामने से कैसे देख कर पहचानेंगे। यहाँ भी हम आपको बताएंगे कि किस तरह से एलईडी हम देख के पहचान सकते हैं। एक्सेप्शन एक रेड एलईडी को छोड़ के बाकी का जो नेचर है बिल्कुल सेम होता है। अब जैसे हम अगर वाइट एलईडी की बात करें जो एक वन वाट का आता है, पॉइंट फाइव वाट का आता है, पॉइंट टू का आता है, ब्लू कलर हो वाइट कलर हो, और कभी कभी रेड एलईडी जो है लेंस इसका रेड हो, उसका भी नेचर जो है कि एज it is same होता है वाइट एलईडी के तरह ही। तो अब इसमें देख रहे होंगे कि अगर हम एलईडी को उल्टा कर दे, बिल्कुल जो soldering पैड है ये ऊपर आ जाता है, मैंने यहाँ पे सिंबल बना रखा है। ये जो बड़ा जो पैड होता है ये हमारा नेगेटिव होता है और ये छोटी पैड जो है ये पॉजिटिव होता है। ये हमारा पलट के हमने देखा तो आइडेंटिफाई कर लिया, बट pcb में जब लगा हुआ है तो हम कैसे पहचानेंगे? हम तो अब सोल्डर हो रखा है वो तो नहीं देख के पहचान सकते। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि अदर ऑप्शन है, अदर दो ऑप्शन और भी है, सेकंड पिक्चर पे चलते हैं। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे टॉप व्यू में अगर हम देखेंगे तो ये वाला जो सरफेस है, ये आप यहाँ से देख रहे होंगे, ये सरफेस ऐसे बना हुआ है स्क्वायर फॉर्म में। ये स्क्वायर फॉर्म में अगर हमें मतलब लेंस बिल्कुल हमारा क्लियर है कि फिलामेंट उसके एल ई डी का देख रहा है, जो लेयर्स हैं डिप्लेशन लेयर वो दिख रहा है हमें कि भाई कि जंक्शन किस फॉर्म में है, तो ये बड़े वाले जो लेयर होता है ये हमारा नेगेटिव शो करेगा और एक पतली सी स्ट्रिप जो होगी वो हमारा पॉजिटिव शो करेगा। अब जैसे ऊपर का येलो एल ई डी में आप देख रहे हैं कि ये लेयर तो दिख जा रहा है तो हमें हमने पहचान लिया, लेकिन नीचे वाले में नहीं दिख पा रहा है, ये शो नहीं हो रहा है क्योंकि ये कलर गहरा है थोड़ा। तो